भाई चैनल पे तुम सभी का स्वागत है और Adipurush के teaser के ऊपर बात करेंगे आज। Teaser को आए हुए दो दिन हो चुके हैं, लेकिन उसकी ट्रोलिंग, उसके ऊपर जो मीम्स बन रहे हैं वो रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। हर रोज़ कुछ ना कुछ नया देखने को मिल रहा है इंटरनेट पे, सोशल मीडिया पे। लोग चुन चुन के सीन्स को निकाल रहे हैं और उसके ऊपर उसकी कमियां बता रहे हैं। इवन कहीं और से उसको कॉपी किया गया सीन को, गेम ऑफ थ्रोन्स से उठा के डाल दिया, ये चिपका दिया, ये सब चल रहा है। तो ये सब भर भर के हो रहा है। लेकिन इस बीच फिल्म के जो डायरेक्टर हैं ओम राउत, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है और उनका ये कहना है कि जो मेरी ये फिल्म है Adipurush, ये स्मॉल स्क्रीन्स के लिए नहीं बनी है। स्मॉल स्क्रीन से उनका मतलब है जिस स्क्रीन पे अभी आप ये वीडियो देख रहे हो, मतलब आपके मोबाइल फ़ोन्स की स्क्रीन है। मोबाइल फ़ोन के लिए ये फिल्म नहीं बनी है। आपको इस फिल्म को इसके असल वर्जन में जो मतलब एग्जैक्टली जो हमने बनाया है, जो हम दिखाना चाह रहे हैं, उसे एंजॉय करना है तो जाओ सिनेमा हॉल्स में देखो, तब आपको असली इसका जो इम्पैक्ट है वो मिलेगा। तो मेरा उनसे ये पूछना है कि भाई आपने teaser तो मोबाइल पे ही रिलीज़ करा, यूट्यूब पे रिलीज़ होता है वो। Teaser को देखने के लिए हर बंदा सिनेमा हॉल में तो जाएगा नहीं, तो हमें जो पहला हमारा रिस्पॉन्स होगा वो इसके थ्रू ही आएगा। तो ये कवर अप है क्या है मैं नहीं जानता, ये क्रिटिसिज्म के बाद बोल रहे हो क्या बोल रहे हो। तो और दूसरी बात, क्योंकि जो troll हो रहा है ये, अ, teaser, ये कैरेक्टर्स को लेके हो रहा है, उनके लुक्स को लेके हो रहा है, जिस तरह से इनका प्रेजेंटेशन है, जो आज तक हमने जितनी भी रामायण सीरियल्स में देखी है या टेलीविज़न पे फिल्मों में, या फिर जो एक कार्टून भी आया था रामायण का, जो एनीमे था जो जापान में बना था, वो हम सब ने देखा है। उन सबसे एक दूसरी दुनिया का ये teaser लग रहा है भाई, न जाने लोगों ने क्या बनाया है। तो मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि हमें बड़े स्क्रीन पे और छोटे स्क्रीन में कौन सा ऐसा फ़र्क नज़र आ जाएगा। और इसके अलावा जो कुछ रिव्यूअर्स हैं और कुछ लोग हैं यूट्यूब पे एक अब नई वीडियो डाल रहे हैं और उसमें उनका ये कहना है कि उन लोगों ने ये teaser थ्री डी में जाकर देखा है सिनेमा हॉल में और उनके अब व्यूज़ बदल गए हैं। जो उन्होंने यूट्यूब पर देखा और उसको troll किया और उसकी बुराई की, अब हॉल में देखकर थ्री डी में देख के वो कह रहे हैं कि हम बिल्कुल ही हैरान हो गए हैं और हमें अब अच्छी लग रहा है वो teaser. भाई थ्री डी में जहाँ तक मैं जानता हूँ थ्री डी जस्ट एक इफेक्ट है कि जो हमें टू डी में जो स्क्रीन के अंदर दिखते हैं वो ऐसा इफेक्ट आता है कि वो बाहर आ गए स्क्रीन से। कुछ सीन्स होते हैं स्पेशल, वो उस पर उसका और इम्पैक्ट होता है। तो जितना मुझे ज्ञान है उस हिसाब से थ्री डी का तो यही मतलब होता है। अब थ्री डी में तुम कैसे ये कह रहे हो कि जो Saif Ali Khan का जो दाढ़ी, एक्सप्रेशन, जो कॉस्ट्यूम है, क्या वो थ्री डी में बदल रहे हैं? या Prabhas की जो मूछ हैं और जो बॉडी लैंग्वेज है, सब कुछ है जिसकी बुराई हो रही है, जो लोगों को पसंद नहीं आ रहा, वो भी थ्री डी में बदल गया है। जो बैकग्राउंड में जितने सीन हैं, जो लंका दिखा रहे हैं किसी दूसरी दुनिया की, और जो पुष्पक विमान के नाम पे ड्रैगन पे उड़ रहा है Ra.One, वो भी थ्री डी में बदल जाता है। तो भाई मुझे नहीं पता है कौन सा थ्री डी है, बट ये हो रहा है। और इस बीच में एक और नई चीज़ आ गई है अचानक से, out of nowhere, Shah Rukh Khan की फिल्म जो 2011 में आई थी Ra.One, R A O N E, वो अचानक से ट्रेंड करने लग गई है इंटरनेट पे, सोशल मीडिया पे। ऐसा क्यों?
तो भाई Ra.One जो फिल्म आई थी Shah Rukh Khan की, जिसमें Shah Rukh Khan के अलावा करीना कपूर और अर्जुन रामपाल लीड रोल्स में थे, दस साल पहले फिल्म आई थी भाई, हम बच्चे थे और मैंने भी ये फिल्म हॉल में देखी थी, थ्री डी में भी आई थी। उस टाइम में ये फिल्म स्पेशल इसलिए थी क्योंकि ये फिल्म VFX पे बिल्कुल हैवीली बेस्ड थी, काफ़ी ज़्यादा स्पेशल इफेक्ट्स का इसमें इस्तेमाल किया था और ये पहली ऐसी फिल्म थी उस टाइम में I guess जो इतनी प्रॉपर VFX सेंटर्ड थी और इतने सारे स्पेशल इफेक्ट्स थे और जो स्पेशल इफेक्ट्स उन्होंने डाले भी थे वो बहुत अच्छे दिखे भी थे। यूट्यूब पे जाके सीन्स चेक कर सकते हो या पूरी फिल्म भी चेक कर लो आप, और उससे कंपेयर करो इस teaser को ही, या इवन मैं तो कहूँगा ब्रह्मास्त्र जो फिल्म आई है वो बहुत ही अच्छी है, बहुत ही लेवल हाई है, लेकिन फिर भी अभी भी अगर तुम अब Ra.One को जाके देखोगे ना यार, तो हैरानी होगी कि 2011 में क्या फिल्म इन लोगों ने बना ली थी। फिल्म बॉक्स ऑफिस में नहीं चली थी, स्टोरी के कारण हो सकता है जो एग्जीक्यूशन था वो ढंग से नहीं हुआ, लेकिन विजुअल इफेक्ट्स के मामले में ये फिल्म बहुत आगे थी। और रेड चिलीज प्रोडक्शन ने ये फिल्म बनाई थी, Shah Rukh Khan की प्रोडक्शन हाउस है, तो वो अब अचानक से ट्रेंड होने लग गई है। लोग कंपेयर कर रहे हैं कि अगर तुम्हें स्पेशल इफेक्ट्स वाली फिल्म बनानी है तो जाकर Ra.One देखो या उन लोगों से सीखो कि उन सब ने दस साल पहले, अब तो टेक्नोलॉजी और इतनी बढ़िया है, लेकिन दस साल पहले वो फिल्म बनी थी और क्या फिल्म बनाई थी, क्या इफेक्ट्स थे उसके, क्रिस्प और बिल्कुल क्लियर लगता है, कहीं कुछ बेकार बिल्कुल ऐसा नहीं लगता कि फेक है। ये मैं भी मानता हूँ भाई, ऐसा लगता नहीं कि वो इतने टाइम पहले बनी थी, वो एक अटैम्प्ट था और वो अटैम्प्ट इतना बढ़िया गया था। अगर स्टोरी अच्छी होती और उसको थोड़ा और वेल मेड होती वो, तो I guess वो एक हिट होती और आज के टाइम पे आती तो उसका कुछ और ही भाई मामला होता। तो उससे कंपैरिजन कर रहे हैं लोग और we want Ra.One back hashtag करके ये ट्रेंड तक हो रहा है ट्विटर पे, तो ये अचानक से सामने आ गया है। तो Adipurush का इसी तरह से लोग चालू में उसको धक्का मुक्की में लगे हुए हैं उसको नीचा दिखाने में इस teaser को। और मेकर्स पर जैसा कि मैंने डायरेक्टर का स्टेटमेंट बताया, तो मुझे लगता है वो अपनी गलती मानने को तैयार नहीं है। और ऑब्वियसली अब क्या ही मानोगे गलती, अब तो फिल्म बन चुकी है, तो अब कोई फ़ायदा तो है नहीं, अब फिल्म को डिफेंड करना है। तो let's see, अभी तो ट्रेलर आना बाकी है, सब सिर्फ एक teaser था, देखते ट्रेलर में ये कुछ इंप्रूवमेंट्स कर पाते हैं और क्या बनाए हैं, क्या पता आगे कुछ और बढ़िया हो। Let's hope बढ़िया हो, क्योंकि ये फिल्म बहुत ही बड़ी ब्लॉकबस्टर हो सकती है। इतनी बढ़िया स्टोरी है, एक एपिक स्टोरी है हमारे इंडिया की, तो अगर वो अच्छे से एग्जीक्यूट हो जाए तो मज़ा ही आ जाएगा। बट let's see आगे क्या होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अपने भी थॉट्स आप शेयर करो इस teaser को लेकर और जो इसकी ट्रोलिंग हो रही है सब कुछ पे आपके क्या थॉट्स हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय।